नियम तो ये है कि आदौ श्रद्धा ततः साधु संगोथो भजन क्रिया, ततो नर्थ निवृत्ति स्यात्, ततो निष्ठा रुचिस्ततः अथा शक्तिस्ततो भाव ततः प्रेमाभ्युदंचति। ये लिंक है, यानी सबसे पहले श्रद्धा आवश्यक है। अगर श्रद्धा नहीं है तो अज्ञश्चाश्रद्धानश्च संशयात्मा विनश्यति। एक तो अज्ञानी हो, न कभी सुना, न पढ़ा, न सोचा, न जाना, भगवान भगवान, जीव क्या, माया क्या, शरीर क्या, लक्ष्य क्या, कुछ नहीं, रोटी दाल खाया और बाल बच्चों में अटैचमेंट किया, मर गए। मरने के बाद फिर कुत्ते बिल्ली गधे के योनियों में चौरासी लाख में घूमे, तो उनका तो सर्वनाश होना ही है। नंबर दो, जो अश्रद्धालु है, श्रद्धा नहीं रखते, संत मिले, अरे साहब सारे संतों का संग किया है, मैं बूढ़ा हो गया यही करते करते। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनके बगल में कोई सत्संग भवन है, मंदिर है, जो बाबा आया वहां चले गए और सुना, और सुनने के बाद ये जरा ऐसा बोल रहा है, ये जरा ठीक नहीं है, ये जरा। दूसरा बाबा आया, वहां भी चले गए। हम तो भाई सबको नमस्कार करते हैं, सबकी सुनते हैं और करते हैं अपने मन की, सुनते हैं सबकी। ये अहंकार और पैदा हो गया। सब बाबाओं के हमने सुने हैं लेक्चर, सत्संग किया है, ये सत्संग कहलाता है। कान से सुना और निकाल दिया, इसको सत्संग कहते हैं। क्यों? कान पवित्र होते हैं, अंतःकरण पवित्र होने की जरूरत नहीं है, कान पवित्र हो रहे हैं। आंख से दर्शन किया मंदिर में, आंख पवित्र हो रही है।
जबान से राम राम कहा, जबान पवित्र हो रहा है। मन से कोई मतलब नहीं है। ऐसे अश्रद्धालु का भी सर्वनाश होता है। नंबर तीन, संशयात्मा। हर जगह डाउट। भगवान आवे, संत मिले, कोई मिले, ये हमको तो नहीं जच नहीं रहा। जो हमारी बुद्धि के अनुसार हो वो जचता है हमको, यानी हमारी बुद्धि अंतिम अथॉरिटी है। ऐसी भावना वाले संशय करते हैं हर जगह। अनंत संत मिले, सब जगह शंका किया, ये बाबा बाबा नहीं है, ये तो गृहस्थी में रहता है। प्रहलाद है, ध्रुव है, अम्बरीश है, बड़े बड़े संत जो इतिहास में हुए उनके जमाने में भी हम थे। अरे देखो ये प्रहलाद, ये बाबा जी कह रहे थे भगवत प्राप्त संत है। बताओ तीस करोड़ सड़सठ लाख बीस हजार वर्ष राज्य किया, इसको वैराग्य नहीं हुआ, और आप कहते हैं भगवत प्राप्ति किए हुए है। है बकवास। ये हर जगह बुद्धि लगा करके तो हम अलग हो गए। जो सबसे बड़ी आचार्य हैं गोपियां, सब गृहस्थी हैं बेचारी, इनको महात्मा कहते हैं लोग, कैसे पागल हैं। यानी ये तीन प्रकार के लोगों का कल्याण कभी नहीं हो सकता। तो अश्रद्धालु के लिए तो सब हिदायत कर रहे हैं, पहले श्रद्धा आवश्यक है। लेकिन वेदव्यास ने कहा कि सताम प्रसंगान मम वीर्य संविदो भवन्ति हृत्कर्ण रसायना कथा तज्जोषणादाश्वपवर्ग वर्त्मनि श्रद्धारतिर भक्तिरनुक्रमिष्यति। तीसरे स्कंद के पच्चीसवें अध्याय का पच्चीसवां श्लोक। वेदव्यास ने कहा अगर कोई वास्तविक संत के पास जाकर निरंतर नित्य सुनता रहे, नहीं है श्रद्धा, अब पति बैठा है, हम बीबी हैं, हमको भी बैठना पड़ेगा, चलो बैठेंगे। बेटा कहता है, पिताजी डांटते हैं, चलो हम भी बैठेंगे। क्या कहते हैं बाबा जी सुनेंगे। <laughs> इस भाव से, लेकिन लगातार सुनता है। तो लगातार सुनने से तत्व ज्ञान तो होगा ही, बुद्धि में तो आएगा ही। अच्छा, हमारा मनुष्य शरीर इतना इंपॉर्टेंट है, देवता लोग चाहते हैं। अच्छा, हम आत्मा है, और ये हमने तो कभी सोचा ही नहीं। और ये संसार के रिश्तेदार जो हैं, ये तो सब बदलने वाले हैं, मरने के बाद कोई साथ नहीं देगा। है? हाँ, बाबा जी ठीक कहते हैं। ये तत्व ज्ञान ज्यों ज्यों होगा त्यों त्यों श्रद्धा बनती जाएगी, और श्रद्धा बनी तो फिर सत्संग ने अपना कमाल शुरू कर दिया।
यानी भगवान से अनुराग, संसार से मन हटने लगेगा और अनुभव भी होता जाएगा। हाँ देखो, जरा सा स्वार्थ गड़बड़ हुआ कि पिताजी ने कहा, माताजी ने कहा, बीबी ने कहा, सब स्वार्थ के साथी है, ये हमारे साथी नहीं है। ये प्रैक्टिकल भी अनुभव हो रहा है और संत की वाणी से भी तत्व ज्ञान आ रहा है, तो उसका कल्याण हो जाता है।